Hi friends, welcome back to my YouTube channel Krish computer tips and tricks.
So friends, अगर आप विंडोज़ सेवन, एट, टेन या इलेवन इंस्टॉल कर रहे हैं और इंस्टॉलिंग प्रोसेस को कंप्लीट करते हुए आप डिस्क सिलेक्शन के पेज पर आ गए हैं और यहां पर आप जब कोई भी ड्राइव को सिलेक्ट करते हैं तो आपको एक एरर मैसेज शो होता है, window can not be install on drive zero partition two show detail. अगर आप शो डिटेल पर जैसे क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर एक पॉपअप मैसेज शो होता है, Windows can not be installed to this disk, the selected disk has an M B R partition table on E F I system, window can only be installed to G P T disk. बोल रहा है कि आप जिस पेन ड्राइव से आपने पीसी को बूट कराया है, जिस बूटेबल पेन ड्राइव से आपने अपने पीसी को बूट कराया है वह M B R partition को सपोर्ट करता है और आपके जो पीसी में हार्ड डिस्क डली हुई है वह G P T disk format में है, इसलिए आप विंडोज को इंस्टॉल नहीं कर सकते। तो इसको सॉल्व करने के लिए कई बंदे आपको बताएंगे कि आप कमांड प्रॉम्प्ट में जाइए और कुछ बंदे आपको बताएंगे आप बायोस सेटिंग में जाइए। मैं आपको बिल्कुल ईजी स्टेप्स बताने वाला हूँ जिनको फॉलो करके आप अपने पीसी में विंडोज एट, सेवन, टेन किसी भी विंडोज को नॉर्मली इंस्टॉल कर सकते हैं। आपको ज़्यादा कुछ अपने पीसी में चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। तो आप इस ओके पर क्लिक करेंगे और आप अपने विंडोज इंस्टॉलिंग सेटअप को कैंसिल कर देंगे। उसके बाद आप अपने पीसी को ऑन कर लेंगे और पीसी ऑन होने के बाद आपको अपना जो पेन ड्राइव है उसको ओपन करना है और ओपन करने के बाद आपको उसका जो सेटअप है उसको किसी दूसरी ड्राइव में कॉपी कर लेना है और कॉपी करने के बाद आपको अपनी ड्राइव पर राइट क्लिक करना है। आपकी जो पेन ड्राइव अपने पीसी में कनेक्ट की थी उस पर राइट क्लिक करना है और फॉर्मेट पर क्लिक कर देना है। फॉर्मेट पर क्लिक करने के बाद की पेन ड्राइव की जो पूरी प्रॉपर्टीज है वो यहाँ पर शो होने लग जाएगी। आप यहाँ फाइल सिस्टम में देखेंगे फाइव थर्टी टू डिफ़ॉल्ट हो रखा है। अगर आप अपनी पेन ड्राइव को फॉर्मेट करने के लिए फॉर्मेट पर क्लिक करते हैं और डिटेल में फाइव थर्टी टू शो हो रहा है तो आपको यहाँ पर एन टी एफ एस कर देना है और अगर N T F S show हो रहा है तो यहाँ पर फाइव थर्टी टू कर देना है और स्टार्ट फॉर्मेट पर क्लिक करना है। आप जैसे स्टार्ट फॉर्मेट पर क्लिक करेंगे आपकी पेन ड्राइव पूरी फॉर्मेट हो जाएगी। उसके बाद आपने जो सेटअप अभी दूसरी ड्राइव में कॉपी किया था उसको दोबारा से अपनी पेन ड्राइव में कॉपी करेंगे। आपका सेटअप जो पूरी तरह से कम्प्लीटली कॉपी हो जाए आपकी पेन ड्राइव में, आपको अपनी पेन ड्राइव को निकाल लेना है अपने पीसी से और पीसी को रीस्टार्ट करना है। आपका पीसी जैसे रीस्टार्ट हो अपनी पेन ड्राइव को प्लग इन कर लेना है और बूट मेनू की को प्रेस करना है। तो बूट मेनू की को आप प्रेस करेंगे तो आपका पीसी जो है बूट मेनू में चला जाएगा और आप जब आपका पीसी बूट मेनू में चला जाए तो आप वहां पर पेन ड्राइव को सेलेक्ट करेंगे और पेन ड्राइव को सेलेक्ट करके जैसे इंटर प्रेस करेंगे आपका पीसी पेन ड्राइव से बूट होगा और विंडोज का इंस्टॉलिंग सेटअप जो है वह ओपन हो जाएगा। आप यहाँ विंडोज टेन प्रो को सेलेक्ट कीजिए और नेक्स्ट पर क्लिक कर दीजिए। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपको जो माइक्रोसॉफ्ट विंडोज जो रिकमेंड करता है अपनी टर्म एंड कंडीशंस को, उनको आपको एक्सेप्ट करता है। I accept the licence terms आपको यहाँ पर चेक मार्क कर देना है और नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब नेक्स्ट पर जैसे क्लिक करेंगे आपको यहाँ custom install Windows only advanced पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आप फिर से अपने ड्राइव सिलेक्शन वाले पेज पर पहुंच जाएंगे और यहाँ पर आप जैसे कोई भी ड्राइव सेलेक्ट करेंगे आपकी वो प्रॉब्लम थी वह सॉल्व हो चुकी है। तो यह प्रॉब्लम आप देखेंगे यहाँ पर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है। आप जैसे किसी भी ड्राइव को सिलेक्ट करेंगे और नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे आपका विंडोज इंस्टॉलिंग स्टार्ट हो जाएगी। आपको जिस ड्राइव में अपना विंडोज इंस्टॉल करना है उस पर आप क्लिक करेंगे और फॉर्मेट पर क्लिक करेंगे, जिससे कि वह पार्टीशन फॉर्मेट हो जाएगा। और फॉर्मेट होने के बाद आप उस पार्टीशन को सिलेक्ट करेंगे और नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपका विंडोज इंस्टॉलिंग प्रोसेस है वह शुरू हो जाएगी। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.